नमस्कार दोस्तों स्वागते आप सभी का एक बाफिस से बायो मंत्र के यूट्यूब चैनल पर आज हम बात करेंगे जोइंट एंट्रेंस टेस्ट टूटाउजेंट ट्वेटिवन जैसा कि आप सभी को बताए आज एक्जाम इसका हुआ है दो हजार एक्जाम रहा है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे अभी हम इसकी एग्रिकल्चर की जो है आंसर की देखने वाले हैं पिचेतर किलोग्राम पर हेक्टियर राइट आंसर ऑप्सन नमबर टू नेक्स क्योशन है बाजरा का परिक्षण वजन क्या होता है तो दो ग्राम जो है आपको ध्यान रखना है नेक्स चलते हैं हम अरहर की कम अवदी वाली किसमे कौन कौन सी है प्रबात ICPL 151 UPS 120 सभी तो सभी ओप्सन नमबर 4 राइट आंसर है क्योशन नमबर 5 समान वर्षा को मिलाने वाली रेखाओं को क्या कहते हैं तो ISO हाइट से कहते हैं इसको मैक्सिकन ग्यों की कॉलेप्टाइल लंबाई मतब सेंटिमेटर में क्या है तो 5 सेंटिमेटर इसकी लंबाई होती है इक्रिसेट आपको ध्यान रखना है एक अंतर राष्टियस अंगठन है नेस्ट क्योशन है लेथाईरस में बी ओ डबल एक की सुरक्षित सीमा क्या होती है तो 0.2 से परसेंट से कम होती है औप्सन नमबर 4 राइट आंसर है बारत में सबसे रिक मोट का उत्पादन करने वाला कुंशा राज्य है राजस्थान अप्सन नमबर 3 राइट आंसर द्यान रखना है नेक्स चलते हैं आदोनिक जेवी करसी के जनक किसे कहा जाता है अलबर्ट होवार्ड को कहा जाता है नेक्स्ट और्गेनिक फेडरेशन आफ और्गेनिक एगरिकल्चर मोमेंट आई एफ ओ एएम की अपना कब हुई थी तो 1922 में हुई थी नेक्स्ट राष्टिय जेवी क्हेति के अंदर जो है कहा पर है तो गाजियाबाद में है नेक्स्ट कौन सी फसल या पुदा तीनों प्रकाड की सुसुपता उस्ता दिखाता है तो जंगली जे राइट आंसर ऑप्सन नमबर टू है यह हो जाता है नेक्स चाहते हैं क्योस्ट नमबर 14 पर है क्योस्ट नमबर 14 आपके सामने है देखे अवांचनी ए परेशानी वा मुष्किल से नियंत्रित किया जाने वाले खरपतवार को क्या कहते हैं विशेला खरपतवार कहते हैं इसको नेक्स्ट है वरतमान समय में आईसो प्रोो रोन की जगह कोन सी खरपतवार नासे का उप्योग करते हैं तो मेट सलुफुरों जो है इसका उपयोग किया जाता है option number 2 right answer है question number next सजाउटी साइटरस प्रजाती कोन सी है तो हजारा की है सजाउटी साइटरस प्रजाती next है मेडरीन का वानस्वतिक नाम है citrus रेटिकूलेटा इसका विग्यानिक नाम है वानस्वतिक नाम है next है निम्न में से कौन से फल की में एक लिंगास रही पाया जाता है, पपिता के अंदर एक लिंगास रही जो है पाया जाता है फल में, आम की बीज रहीत किस्म कौन सी है, तो सिंदू है, option number two, next है भारत में सरवादी कुतपादन वाली केले की कौन सी किस्म है, ड्वार्फ केवें जो हैं यह सरवादिक उत्पादन वाली बारत की किस्म है केले की नेक्स चलते हैं क्यों सनमर ट्वेंडिवन आम की अंभिका किस्म किन दो प्रजाते का संकरन है आमरपाली और जनारदन पसंद नेक्स अमरूत का वानस्पतिक नाम है सीडियम गुवावा नेक्स वर्षा उप नेक्स्ट है मूली का बीजदर क्या होता है नो से बारा किलोग्राम पर हेक्टेर होता है अंगूर की प्रवर्दन उप्युक्त विदी है तो कलम के दुवारा ठीक है ओप्शन नमर थ्री राइट आंसर है नेक्स्ट है फूल गोबी की ब्राउनिंग किसके कारण होती है त केले का खादी इस सा है कौन सा है इंडोकार्प राइट आंसर है अप्शन नमर टू नेक्स्ट है हनार की रोपन दूरी क्या होती है छे इंटू छे मिटर जो है इसकी दूरी होती है नेक्स्ट है ओलियो रेसिन किस से प्राप्त होता है तो मिर्ची से प्राप्त होता है और जो आपने पढ़ाता पिछली क्लासिज के अंदर पैपर्स के अंदर उनी में से काफी सारी क्योसन मिल रहे हैं किस जानवर की दूद में वशा की मात्रा सबसे अधिक होती है तो बेड के दूद के अंदर सबसे ज्यादा फेट वाया जाता है नेक्स क्योसन है निमन लिखित में से कौन सा राजे बारत में अंडे के उतपादन में सरवोचिस्तान रखता है तो कोची जो बंदरगा है वो मतसे पालन में सरवोचिस्तान पर है नेक्स्ट है क्योशन नमबर 35 35 क्योशन के हम बात करते हैं धान के पुवाल की पाचकता को बादित करने में निमने लिखित में से कौन सा सबसे महतुपून है तो सिलिका यह बातित करता है धान की पुवाल को रुमेंड में अमोनिया और कुल VFA का सकेंद्रन किसके लिए सरवादिक होता है गाय और घोड़ों में विटामिन-A की कमी का सबसे प्रारंबिक लक्षन है तो जिरोफ थेल मिया जो है यह प्रारंबिक लक्षन है next question है सामाने दूद वशा के रख रखाव के लिए कुल राशन में प्रतिशत NDF मत पुन होता है 36% NDF मत पुन होता है सामाने दूद वशा के रख रखाव के लिए यदि अनुपूरक आहर की CP सामगरी कितने पर सेंट्स चे ऊपर है तो यूरिया पूरक की सिफारिस नहीं की जाती है 25% से यदि ऊपर हो तो यूरिया पूरक की सिफारिस नहीं की जा सकती है लोकेट 8 अनुसंधान संस्तान पर इस्थित है तो करणाल के इंदर ये संस्तान जो इस्थित है तो इसके बाद हम देखेंगे जो बाइलोडोजिक के solution है बाइलोजिक की answer की है और ग्रीकल जो chemistry की आंसर की है तो इसको लेखने के लिए हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और सेफ जरूर कीजिए ठीक है तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हैं जय भारत वंदे मात